सबसे महत्वपूर्ण जर्नी मानता हूँ वो स्टार्ट हुई है जवाहर navodaya विद्यालय पनघटा नरवर जिला शिवपुरी से। मैं मध्य प्रदेश के ज़िला शिवपुरी से आता हूँ। पूरे परिवार के लिए लालच था कि हमें पता चला था कि पढ़ाई फ्री होती है, क्योंकि हम जैसे मिडिल क्लास परिवार में महीने के सौ रुपये उस समय मेरे परिवार के लिए देना बहुत मुश्किल बात हुआ करती। navodaya विद्यालय में मेरा सिलेक्शन हुआ। वही सिलेक्शन मेरी लाइफ की सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट है। आज जब मैं पलट कर अपने पूरे जीवन को देखता हूँ तो मुझे लगता है मेरा वही सिलेक्शन जो था वो मेरे जीवन का सबसे बड़ा सिलेक्शन था। सफलता सिर्फ और सिर्फ मेहनत से नहीं आती। याद रखें, आपको वो नहीं मिलेगा जो आप चाहते हैं, बल्कि वो मिलेगा जिसके लायक आप हैं। जितना आप पढ़ेंगे उतना आप बेहतर सीख पाएंगे। navodaya के सीनियर्स आज पूरे देश में हैं। ऐसा कोई इंस्टीट्यूट नहीं है देश का जिसमें navodaya विद्यालय के स्टूडेंट्स ना हों। डायरेक्शन हमेशा ज़्यादा मायने रखता है फोर्स से, मेहनत से। अचानक सफल हो जाता है पहली बार में ही, उसके पास ज़्यादा कुछ नहीं होता सिखाने के लिए। ऐसे व्यक्तियों का हारना बहुत मुश्किल होता है जो लगातार प्रयास करते हैं। नमस्कार साथियों, मेरा नाम Manish Bhargava है। मैं वर्तमान में दिल्ली सरकार में एज ए मेंटोर के रूप में कार्यरत हूँ। साथ साथ मैं एक लेखक भी हूँ। मेरी जर्नी स्टार्ट हुई है, मेरी लाइफ की पूरी जर्नी जिसे मैं सबसे महत्वपूर्ण जर्नी मानता हूँ, वो स्टार्ट हुई है जवाहर navodaya विद्यालय पनघटा नरवर जिला शिवपुरी से। मैं मध्य प्रदेश के ज़िला शिवपुरी से आता हूँ और जवाहर navodaya विद्यालय पनघटा नरवर जिला शिवपुरी से 2003 के बैच से मैं ट्वेल्थ पास आउट हूँ। अक्सर मैं कहीं भी जाता हूँ तो हर कोई मुझसे जानना चाहता है कि सफलता के लिए क्या ज़रूरी है और ऐसा क्या है जो एक व्यक्ति को सफल बनाता है या जो आगे ले जाने में मदद करता है। तो इस चीज़ को मैं हर जगह शेयर करता हूँ। मेरा मानना है व्यक्ति के जीवन में सफल होने के सबसे महत्वपूर्ण जो कारण है वो है शिक्षा, एजुकेशन। एजुकेशन किसी भी व्यक्ति के जीवन का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। वही ये तय करता है कि आप कहाँ तक जा सकते हैं, आप किस जगह तक अपने आप को ले जा सकते हैं। मैं मध्य प्रदेश के शिवपुरी ज़िले के नरवर तहसील के एक छोटे से गांव ग्राम पंचायत सोहनर में मेरा जन्म हुआ था और हम ऐसी परिस्थितियों में थे जहां सरकारी विद्यालय सिर्फ फिफ्थ क्लास तक था, पढ़ने के लिए ज़्यादा कोई सुविधाएं नहीं थी। परिवार में सभी चिंतित रहते थे कि बच्चों को हम कैसे पढ़ाएं, क्या पढ़ाएं। अस्सी और नब्बे के दशक में पढ़ाई एक बहुत बड़ा चिंता का विषय थी सभी मिडिल क्लास फैमिली के लिए। मेरे परिवार वालों के साथ भी यही था। ग्राम पंचायत में जो school था वो सिर्फ फिफ्थ क्लास तक था। वहाँ पढ़ने के बाद भी घर वालों को लगता था कि हम अपने पूरी पढ़ाई नहीं कर पाएंगे या हम आगे ज़्यादा नहीं जा पाएंगे।
तो उन्होंने डिसाइड किया कि क्यों ना हम तहसील लेवल पर जो अच्छे विद्यालय हैं वहाँ पढ़ाई पूरी करें, और यही कारण है कि हम सब गांव से लेकर तहसील तक शिफ्ट हुए। वहाँ मेरी स्कूलिंग हुई, फिफ्थ क्लास तक मैं वहीं पढ़ा। उस दौरान भी मेरे परिवार वाले इस बात को लेकर चिंतित होते थे कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे विद्यालय या अच्छे शिक्षकों के बीच कैसे जा पाऊँ, कैसे मैं एक अच्छी पढ़ाई ले पाऊँ। उसी दौरान उन्हें पता चला कि navodaya विद्यालय एक संस्था है जहाँ hostel के रूप में रेजिडेंशियल school है और बच्चों का यदि सिलेक्शन हो जाता तो अगले सात साल तक ट्वेल्थ क्लास तक वहाँ पढ़ाई की जाती है और बहुत अच्छी पढ़ाई होती है। मुझे भी इस चीज़ की जानकारी दी गई तो मैं भी बड़ा उत्साहित हुआ। मुझे भी लगा कि कोई ऐसी जगह है जहाँ मैं पढ़ सकता हूँ, जहाँ मैं अपनी आगे की पढ़ाई बहुत अच्छे से कर सकता हूँ। दूसरी चीज़ मेरे लिए एक और मेरे पूरे परिवार के लिए लालच था कि हमें पता चला था कि वो पढ़ाई फ्री होती है, क्योंकि हम जैसे मिडिल क्लास परिवार में महीने के सौ रुपये उस समय मेरे परिवार के लिए देना बहुत मुश्किल बात हुआ करती थी। मुझे अच्छे से याद है जब मैं सेकंड या थर्ड क्लास में पढ़ता था तो उस टाइम पे जिस school में पढ़ता था चालीस रुपये महीने की फ़ीस होती थी। बाद में कई बार ये बात शेयर की मेरे साथ मेरी फैमिली वालों ने कि उस समय वो चालीस रुपये महीने जोड़ना उनके लिए इतना आसान नहीं था। आखिर मैं पाँचवीं क्लास में जब मैं था तो मेरे अंदर ये जुनून सवार हुआ कि मैं navodaya में Selection लेने के लिए प्रयास करूँगा और मैं जो भी संभव हो सका वो मैंने किया। मैंने उस जगह ट्यूशन जाने लगा एक शिक्षक के यहाँ, मैंने मेहनत की, दिन रात मेहनत की और आखिर navodaya विद्यालय में मेरा Selection हुआ। वही Selection मेरी लाइफ की सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट है। आज जब मैं पलट कर अपने पूरे जीवन को देखता हूँ तो मुझे लगता है मेरा वही Selection जो था वो मेरे जीवन का सबसे बड़ा Selection था, जिसने मेरी पूरी लाइफ चेंज कर दी। मैं जब सिक्स क्लास में navodaya में पहुँचा तो मेरे लिए एक नया अनुभव था। school का जो एमपी हॉल था वो एक इतनी बड़ी बिल्डिंग थी जितनी बड़ी बिल्डिंग मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखी थी। school का जो कैंपस था वो इतना बड़ा कैंपस था जो मेरे लिए कल्पना जैसा लग रहा था, जहाँ ग्राउंड भी था, जहाँ हम खेल सकते थे, जहाँ हमारी क्लास होती थी, जहाँ मुझे इतना बड़ा एक्सपोजर मिला कि धीरे-धीरे मेरा सब कुछ बदलता गया। Navodaya से ही मैंने सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पूरी पढ़ाई की। लेकिन navodaya के दौरान भी उस समय चूँकि मेरी फैमिली में कोई और पढ़ा लिखा नहीं था, मेरे पास इतना एक्सपोजर नहीं था, और navodaya के जो एलुमनी साथ मित्र थे हमारे या जो सीनियर्स थे हमारे, उस समय इतने ज़्यादा एक्टिव नहीं थे कि वो भी हमें प्रॉपर गाइड कर पाएँ, क्योंकि navodaya खुले हुए कुछ ही वर्ष हुए थे। 86, 87 के आसपास से जवाहर navodaya विद्यालय शुरू हुए थे और 93, 94 से फर्स्ट बैच निकलना स्टार्ट हुआ था। 96 में मैंने एडमिशन लिया था। तो उस समय तक कुछ चीज़ें ऐसी थी कि हम दूसरों को देखकर ही करते थे। जैसे टेंथ के बाद जब सब्जेक्ट का डिसाइड हुआ तो मुझे नहीं पता था कौन सा सब्जेक्ट मेरे लिए ठीक होगा, मुझे नहीं पता था मेरी हॉबी क्या हो सकती है, मुझे नहीं पता था किस सब्जेक्ट में ज़्यादा अच्छा स्कोप है या किस सब्जेक्ट से मैं ज़्यादा आगे ग्रो कर सकता हूँ।
हमारे school में जो सब्जेक्ट था वो था कॉमर्स। जो भी बच्चा सब्जेक्ट लेने के बारे में सोचता वो बस यही कहता हम कॉमर्स लेंगे। क्यों? क्योंकि वही सब्जेक्ट हमारे school में था। दूसरा वही एक सब्जेक्ट था जो हमारे सीनियर्स ने पढ़ा था। तो जो हमारे सीनियर ने पढ़ा है हम सिर्फ उसको ही जानते थे, इसके अलावा और कोई सब्जेक्ट हम जानते ही नहीं थे। कॉमर्स लेकर भी पूछता था कोई क्या करोगे तो कहते थे हम सीए करेंगे, लेकिन सीए क्या होता है, कैसे होता है, किसी को नहीं पता। बस नाम सुन रखा था सीनियर्स को देखकर कि हम कॉमर्स लेंगे और सीए करेंगे। हालांकि मैं मैथमेटिक्स में अच्छा था और जब मैं इलेवेंथ में आया तो हमारे school में उस समय साइंस स्ट्रीम भी आ चुकी थी। मेरे टीचर्स ने मेरे पिताजी को ये सलाह दी कि आप इसे मैथमेटिक्स में एडमिशन करा सकते हैं, इसका मैथ अच्छा है और मैथ में अच्छा फ्यूचर भी है। मैं ज़्यादा नहीं जानता था, लेकिन फिर भी जब मैंने लोगों से सलाह ली तो कई लोगों ने मुझसे कहा कि आप मैथ ले लो तो मैथ में ज़्यादा अच्छा स्कोप है। मैं उस समय भी मुझे नहीं पता था क्या स्कोप है, कैसा स्कोप है, लेकिन मैंने इलेवेंथ क्लास में मैथ लिया, इलेवेंथ किया और ट्वेल्थ की। ट्वेल्थ के बाद मुझे पता चला कि मैथ के बेस पर हमें इंजीनियरिंग जैसे कॉलेज मिलते हैं जहां हमें इंजीनियरिंग की पढ़ाई करनी पड़ती है। आईआईटी, पीईटी, कई एंट्रेंस एग्जाम होते हैं जिनके जरिए हम एडमिशन लेकर इंजीनियरिंग कर सकते हैं। ट्वेल्थ के बाद जब मैंने तैयारी शुरू की तो पता चला इंजीनियरिंग की फ़ीस काफ़ी ज़्यादा होती थी। उस समय एमपी गवर्नमेंट में चालीस हज़ार रुपये के आसपास फ़ीस हुआ करती थी ईयरली। तो वो फिर एक समस्या थी परिवार के लिए, मेरे लिए, कि हम इतनी फ़ीस कैसे दे पाएंगे। फिर से घर पर बात हुई, पिताजी ने कहा कि जो थोड़ी बहुत ज़मीन है हम उसे बेच सकते हैं। लेकिन मुझे लगा कि यार ऐसा ना हो कि मैं घर वालों की ज़मीन ही बेचवा दूँ और मैं कुछ कर ना पाऊँ। तो मैंने पिताजी से कहा कि नहीं, रहने दीजिए, मैं इंजीनियरिंग करना नहीं चाहता, मेरा मन नहीं है, मैं बीएससी करना चाहता हूँ। क्योंकि मुझे पता चला कि बीएससी भी एक कोर्स होता है जिस सरकारी कॉलेज से किया जा सकता है, जिसकी फ़ीस साल की पंद्रह सौ दो हज़ार के आसपास हुआ करती है। तो मैंने इंजीनियरिंग छोड़कर बीएससी में एडमिशन लिया। पिताजी से मैंने यही कहा कि मैं बीएससी ही करना चाह रहा हूँ, मेरा उसी का मन है और उससे मैं आईएएस बन सकता हूँ। क्योंकि मैंने किसी से सुन लिया था कि ग्रेजुएशन के बाद आईएएस का एक एग्ज़ाम होता है, तो मैंने पिताजी को वही कहा कि मैं आईएएस बनूंगा, आप इंजीनियरिंग छोड़िए, और मैंने बीएससी में एडमिशन लिया। जबकि ये बात मैं जानता था कि वो एडमिशन सिर्फ और सिर्फ मैंने इसलिए लिया था कि इंजीनियरिंग की फ़ीस मेरे परिवार वाले नहीं दे सकते थे। आखिरकार बीएससी की मैंने, पर बीएससी के बाद भी फिर वही समस्या कि करें क्या, कोई ज़्यादा गाइडेंस देने वाला नहीं था। हालांकि उस समय तक हमारे navodaya के कुछ सीनियर्स सफल होने लगे थे अलग अलग फील्ड में, तो हमें उनसे कभी कभार कुछ सीखने को सुनने को मिल जाता था। लेकिन फिर भी हम इतना नहीं समझ पाते थे कि अपने लिए सही डिसीजन ले पाएँ, बेहतर डिसीजन ले पाएँ। पर मुझे ये समझ में आया मोटे तौर पर कि ग्रेजुएशन के बाद कंपटीशन की तैयारी की जा सकती है और उसमें Selection लिया जा सकता है।
मैं दूसरों को देखकर भेड़चाल की तरह शुरू हो गया एसएससी, बैंक, रेलवे और इसी प्रकार के अन्य सभी विभागों के एग्ज़ाम देने में। पर वहाँ भी मुझे ये नहीं पता था कि मैं एग्ज़ाम तो दे रहा हूँ लेकिन सफल होने के लिए क्या चाहिए, मुझे कोई आइडिया नहीं था। बस मैं दूसरों को देखकर एग्ज़ाम देने चला जाता था। कई बार असफल होने के बाद ये लगा कि यार कुछ कमी है, आखिर क्या कमी है। तब फिर मैंने उस चीज़ को दूर करने की कोशिश की और यह समझना चाहा कि सिलेक्शन के लिए क्या चाहिए मुझे। मैंने उसकी तैयारी की और आखिर एक समय बाद सिलेक्शन होना शुरू हुए। पर जब मैंने अपने जूनियर्स को देखा तो मुझे लगा सब लोग यही गलती करते हैं। आज भी जब मैं school में जाता हूँ, आज भी जब मैं school के बच्चों से मिलता हूँ तो मैं देखता हूँ आज भी वही गलतियाँ दोहराई जाती हैं। आज भी बच्चों को टेंथ लेवल पर नहीं पता कि उनके लिए क्या बेहतर है। आज भी वो नहीं जानते कि कौन सा सब्जेक्ट उनकी लाइफ में ज़्यादा अच्छा है, जिसे लेकर वो आगे ग्रोथ कर सकते हैं या जो उनकी हॉबी से जुड़ा हो। आज भी सब्जेक्ट लेने का जो रीज़न है बच्चों का, मैक्सिमम बच्चों से जब मैं मिलता हूँ तो यही रीज़न है कि जो सीनियर लेते आए हैं या जो सब्जेक्ट उनके पास उपलब्ध है, इसके अलावा उन्हें ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो आज भी मैं सभी बच्चों को जहाँ भी जाता हूँ मोटिवेट करने की कोशिश करता हूँ, उन्हें ये बताने का प्रयास करता हूँ कि सब्जेक्ट वो लीजिए जो आपके लिए ज़रूरी हो, जिसमें आगे के रास्ते बेहतर हों, जहाँ से आप अपनी इच्छाओं को पूरा कर सकें, अपने सपनों को पूरा कर सकें। और सिर्फ सब्जेक्ट लेना ही सब कुछ नहीं है, उसके बाद की जो जर्नी है, उसके बाद आपको क्या करना है यह भी जानना ज़रूरी है। तो जब मेरा सिलेक्शन हुआ पहली बार, तब मुझे ये समझ में आया कि मुझे किस चीज़ की ज़रूरत थी। मैं इस चीज़ को पाँच साल पहले भी कर सकता था, लेकिन पाँच साल पहले मुझे नहीं पता था। पाँच साल असफल होने के बाद मुझे ये पता चला कि सफल होने के लिए क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए। तो इसके बाद मैंने इसे एक मिशन के रूप में लिया और जो भी मेरे जूनियर थे, जो भी मेरे परिचित थे, मैं उनसे सबसे शेयर करने लगा कि आप क्या करें और क्या ना करें। कई लोग मानते हैं सलाह, कई नहीं भी मानते। हम सिर्फ अपनी जर्नी शेयर कर सकते हैं। एक ह्यूमन नेचर है, कई लोग गलतियाँ करके ही स्वीकार करते हैं कि हम क्या बेहतर कर सकते हैं, या दूस खुद भुगत कर ही सीखना चाहते हैं कि हम क्या बेहतर कर सकते हैं। तो ये एक ह्यूमन नेचर है, लेकिन इसके बाद भी हम व्यक्ति को रास्ता दिखाने का प्रयास कर सकते हैं। मैं जब विद्यालय में जाता हूँ, किसी भी school में जाता हूँ, कई बच्चे आज भी उसी काल्पनिक ख्वाबों में खोए हुए रहते हैं। उन्हें लगता है कि बस हम ट्वेल्थ कर लें, ग्रेजुएशन कर लेंगे, हम रातों रात बदल जाएंगे, हमारी अच्छी नौकरी लग जाएगी। पेरेंट्स भी यही सोचते हैं, जबकि उन्हें वास्तविकता का तब पता चलता है जब वो इस फेज से गुजर चुके होते हैं। उसके बाद उन्हें समझ में आता है कि कई कमियां हमारे अंदर हैं जिसके कारण हम आगे नहीं बढ़ पाए। कई वर्ष लग जाते हैं एक व्यक्ति को ये समझने में कि मैं सफल क्यों नहीं हो पा रहा हूँ।
कई लोग समझ भी नहीं पाते। इसीलिए मैं इस यात्रा को सबके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सफल होने के लिए सिर्फ डिग्री या पढ़ाई की ही ज़रूरत नहीं होती, कुछ स्किल्स की भी ज़रूरत होती है। आज के समय में यदि आपके अंदर वो स्किल्स नहीं हैं तो आप यदि किसी जगह पहुंच भी जाएंगे तो उसके बाद भी आपको समस्याएं आएंगी। नौकरी के बाद का समय भी आसान नहीं होता, वहाँ भी वैसा ही स्ट्रगल है जैसा नौकरी लगने से पहले है। इस चीज़ को मैंने अपनी किताब के ज़रिए भी शेयर करने की कोशिश की है। बेरंग लिफाफे में मैंने यह जर्नी दिखाई भी है, नौकरी से पहले की और उसके बाद की भी, navodaya विद्यालय की भी वो यात्रा और नौकरी के दौरान का भी वो स्ट्रगल। यदि आपने कुछ स्किल्स डेवलप नहीं की तो आपको उसके बाद भी दिक्कत आती ही है। इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आप अपने आप पर लगातार काम करते रहें, अपने आप को ग्रो करने के लिए उन स्किल्स को एक्वायर करते रहें। सबसे छोटी स्किल्स है जिसका मैं जिक्र करता हूँ, कम्युनिकेशन। एक ऐसी स्किल है जो आपको आना बहुत ही ज़रूरी है। आप स्टूडेंट हैं तब भी, आप एम्प्लॉई हैं तब भी, आप टीचर हैं तब भी। यदि आप इस प्रकार की स्किल्स को डेवलप नहीं करेंगे तो आप जिस फील्ड में होंगे, जिस डिपार्टमेंट में होंगे, वहाँ भी आपको वही दिक्कतें आएंगी जो जॉब के पहले तक आती रही हैं। जब मैंने लगातार तैयारी की कई वर्ष और असफल हुआ, बैंक के एग्ज़ाम दिए मैंने, कई छोटे बड़े एग्ज़ाम, पटवारी से लेकर टीचर तक के, पीएससी, आईएएस सभी एग्ज़ाम दिए और लगातार जब कुछ वर्ष तक असफल हुआ तो मुझे समझ में आया कि सिर्फ किताब को पढ़ना ही सफल होना पर्याप्त नहीं है, आपको उसके लिए बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। लाइफ में एटीट्यूड और एप्टीट्यूड दोनों की ज़रूरत है, दोनों ही आपके अंदर आने होंगे। आपको दोनों क्षेत्र में काम करना होगा, तब आप आगे बढ़ पाएंगे। मैं जब इस चीज़ को पार कर पाया और जब सफल होना शुरू हुआ तो उसके बाद मैंने देखा कि एक लेवल के बाद आप लगातार सफल होने लगते हैं। तो ऐसा क्यों होता है, मैंने इसे भी जानने का प्रयास किया और यही मैं बच्चों के साथ, पेरेंट्स के साथ, अपने कलीग के साथ शेयर करता हूँ। सफलता सिर्फ और सिर्फ मेहनत से नहीं आती, उसके लिए और भी कुछ आना ज़रूरी है, और भी कुछ से तात्पर्य है, कुछ स्किल्स। याद रखें, आपको वो नहीं मिलेगा जो आप चाहते हैं, बल्कि वो मिलेगा जिसके लायक आप हैं। तो बेहतर है जिस जगह आप जाना चाहते हैं उसके लायक अपने आप को बनाएं, उसके लायक अपने आप को तैयार करें। हर व्यक्ति चाहता है कि वो एक आईएएस बन जाए, या ये नहीं कोशिश करता कि आईएएस बनने के लिए जो चाहिए वो उसके पास है या नहीं है। तो बस उसी गैप को मैंने फिल करने का प्रयास किया और उसके बाद वो जो कमी थी कि हर जगह असफल होने वाली, उसे मैं दूर कर पाया।
आज भी जब मैं school में जाता हूँ, खास करके navodaya विद्यालय में जब भी आज मैं जाता हूँ, तो मैं देखता हूँ अभी भी बच्चों को इस चीज़ की पूरी जानकारी नहीं है। टेंथ के बाद जब वो सब्जेक्ट लेते हैं तो उन्हें क्लियर नहीं होता कि हम कौन सा सब्जेक्ट लें। आमतौर पर सब्जेक्ट लेने का ट्रेंड उनका यही दिखाई देता है कि जो सीनियर से लेते आए हैं वही हम लेंगे, या जो हमें दिखाई देता है वही हम लेंगे। मान लीजिए उनके school में दो सब्जेक्ट हैं, किसी के school में कॉमर्स और साइंस है, तो बस वो यही दो ऑप्शन जानते हैं, कॉमर्स या साइंस, तीसरा ऑप्शन उनके यहाँ होता ही नहीं है। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए ज़रूरी है कि हम ऐसे बच्चों की काउंसलिंग करें, बच्चों से मिलें, उन्हें गाइड करें और उन्हें बताएं कि वो क्या बेहतर कर सकते हैं, कैसे अपनी हॉबी को अपनी कैरियर से हम जोड़ सकते हैं। क्योंकि दबाव में लिया गया सब्जेक्ट, दबाव में लिए गए निर्णय जीवन में ज़्यादा देर तक नहीं चलते। एक समय बाद आप अपने ही उन निर्णयों से परेशान होने लगते हैं, आपको लगता है कि मैं गलत फील्ड में आ गया। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम अपनी हॉबी को भी अपने निर्णय से जोड़ें। तो इसके लिए बच्चों से मैं हर जगह जाकर शेयर करता हूँ कि आप सबसे पहले तो navodaya में होने का मतलब सीखिए। आप navodaya में हैं, इस संस्था में हैं, उस संस्था को सीखिए, उस संस्था को जिए, उस संस्था में आप क्या सीख सकते हैं वो सीखिए। navodaya सिर्फ एक school नहीं है, एक पूरी लाइफ स्किल सिखाने के लिए बनाई गई संस्था है, जहां आप सब कुछ सीखते हैं। Leadership quality, communication, problem solving, critical thinking, हर चीज़ सीख पाते हैं आप navodaya में। पर ज़रूरी है कि उस समय को आप समझ के उसे अप्लाई करें। कई लोग उस समय को यूं ही बेकार कर देते हैं, उन्हें नहीं पता होता कि हम बाहर इस दुनिया में किस स्ट्रगल से हमें गुजरना पड़ेगा। तो वह जो समय है navodaya का, उसका आप भरपूर उपयोग करें। भरपूर उपयोग से तात्पर्य है सीखने का प्रयास करें, अपने शिक्षकों से सीखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट हों। अपने आपके जो बड़े साथी हैं, जो बड़े भाई बहन हैं, जो आपके सीनियर्स हैं, जब भी वो आए तो उनसे यह जानने का प्रयास करें कि वो सफल हुए तो उसके पहले उन्होंने क्या किया, ऐसा क्या कारण था जिसके कारण कुछ लोग सफल नहीं हो पाए। तो जब आप उन चीज़ों पर गह-, गौर करेंगे, गहराई से सोचेंगे, तो आप अपने आप बहुत कुछ सीखते जाएंगे। आपके आसपास क्या है, जो लोग सफल हैं, जो असफल हैं, आप उन दोनों पर नज़र रखें। आप देखें कि आखिर ऐसा क्या कारण है कि कोई व्यक्ति सफल हुआ है और कोई व्यक्ति असफल हुआ है, तो आपको कई जवाब खुद ब खुद मिलने लगेंगे। तो मैं navodaya के सभी स्टूडेंट्स से हमेशा यही कहता हूँ कि आप जब तक navodaya में हैं, आप देश की सर्वश्रेष्ठ संस्था में हैं। navodaya विद्यालय देश की सर्वश्रेष्ठ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है। इससे अच्छा school देश भर में कोई भी नहीं है। आप उसका उपयोग करें। यदि आप उस संस्था का भी पूरा उपयोग नहीं कर पाए तो कहीं ना कहीं कमी आपकी ही है।
जितना एक टीचर के लिए ये ज़रूरी है कि वो बच्चे को पढ़ाए, उतना ही एक बच्चे के लिए भी ज़रूरी है कि वो टीचर से सीखने के लिए तैयार हो। बिल्कुल वैसी ही स्थिति है कि यदि एक भरी हुई बाल्टी में पानी भरा जाएगा तो पानी फैलेगा। उसे भरने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि वो बाल्टी खाली हो। ऐसे ही एक स्टूडेंट सबसे पहले ज़रूरी है सीखने के लिए तैयार हो। यदि आप सीखने के लिए तैयार नहीं होंगे तो दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं सिखा सकती। तो ज़रूरी है कि आप इस पर काम करें कि सीखें कैसे, ये आपको काम करना है इस चीज़ पर। दूसरों को सुनें, कैसे सुनें, ये स्किल्स आपको डेवलप करनी है अपने अंदर। यदि आप नहीं सुनना चाहेंगे तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको ज़बरदस्ती नहीं सुना सकती। तो ये आपका ही काम है, आपकी ही ज़िंदगी है, आपके जो निर्णय हैं वो ही आपकी ज़िंदगी को आगे प्रभावित करेंगे। आपकी लाइफ में क्या होगा ये सब कुछ आपके इन्हीं निर्णय के ऊपर है। तो जब तक आप school में हैं, मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा, आप बेहतर होगा यदि उपयोग करें navodaya विद्यालय संस्था का, वहाँ के संसाधन का, अपने आप को आगे बढ़ाने में, ताकि आप देश के योगदान में भी बेहतर मदद कर पाएँ। कई बार navodaya से निकलने के बाद भी हमें कई समस्याएं आती हैं। जैसे पता चला हम बहुत अच्छे थे navodaya में, navodaya में हम टॉपर थे, लेकिन बाहर आने के बाद हमें पता नहीं चल रहा हम क्या करें। कई बच्चे मिलते हैं, कोई बच्चा कहता है कि सर मैं एक्टिंग में जाना चाहता हूँ, मैं ड्राइंग में जाना चाहता हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता मैं क्या करूँ। तो ऐसे में मैं हमेशा कहता हूँ कि आप अपने जो सीनियर्स हैं उनकी मदद लें। आपके सीनियर हर जगह हैं, उनके पास अच्छा खासा एक्सपोजर है, आप उनकी मदद लें, उनसे सलाह लें, आपको जो भी जानकारी चाहिए वो मिल जाया करेगी। एक समय था जब सीनियर्स के बाद इस के पास इतना एक्सपोजर नहीं हुआ करता था, लेकिन आज स्थिति अलग है। navodaya के सीनियर्स आज पूरे देश में हैं। ऐसा कोई इंस्टीट्यूट नहीं है देश का जिसमें navodaya विद्यालय के स्टूडेंट्स ना हों। ऐसी कोई संस्था नहीं है पूरे देश में जिसमें navodaya विद्यालय के स्टूडेंट्स, navodaya से पढ़े हुए छात्र ना हों। कोई भी संस्था पूरे देश में ऐसी नहीं है। तो आप जिस फील्ड में भी जाना चाहें वहाँ अप्रोच करें अपने सीनियर्स के साथ, आपको उसकी पूरी जानकारी मिल जाएगी। क्योंकि आप मेहनत करने से ज़रूरी है सही डायरेक्शन में मेहनत करें। कितनी भी मेहनत करेंगे यदि आप गलत डायरेक्शन में, तो आपको उसकी सफलता नहीं मिलेगी। बजाय उसके यदि आप सही डायरेक्शन में मेहनत करेंगे, कम मेहनत भी यदि आप सही डायरेक्शन में करेंगे तो आप सफल होंगे, सफल होने के ज़्यादा चांस होंगे। इसलिए डायरेक्शन हमेशा ज़्यादा मायने रखता है फोर्स से, मेहनत से। तो इसके लिए यदि आपको जानकारी नहीं है, आप अपने टीचर्स की मदद ले सकते हैं, आप अपने सीनियर्स की मदद ले सकते हैं। साथ ही मैं हमेशा कहता हूँ कि कुछ स्किल्स ऐसी हैं जिन पर लिए आपको लाइफ टाइम काम करना ज़रूरी है, चाहे वो कम्युनिकेशन स्किल हो, लिसनिंग स्किल्स हो, कुछ ऐसी चीज़ें जब जितना आप सीखोगे उतना आप बेहतर काम कर पाओगे।
इसके बाद एक और समस्या आजकल जो मैं देखता हूँ, जॉब को लेकर रहती है। हर कोई चाहता है कि उसे सरकारी नौकरी मिले। हालांकि उनका चाहना अपनी जगह ठीक भी हो सकता है, कई कारण भी है उसके सामाजिक जो दिखाई देते हैं, लेकिन यह संभव नहीं है कि पूरे देश में सबको जॉब मिली जा सके। आजकल का जो समय है वो जॉब के अलावा अन्य स्किल्स का समय है। जो एजुकेशन पॉलिसी भी हमारी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की स्किल्स की बात करती है, हम उन पर काम करने की ज़्यादा ज़रूरत है। हम उद्यमशील मानसिकता का कैसे विकास करें, कैसे हम अपने आप को इस फील्ड से बाहर ले जा पाएँ कि हमें वही जॉब चाहिए, वही पटवारी बनना है, टीचर बनना है, हम उस फील्ड से कैसे बाहर निकलें। तो इसके लिए भी ज़रूरी है कि हम अपने माइंड सेट पर काम करें। जब आप धीरे-धीरे काम करने लगेंगे तो आपको रास्ता पता चलने लगेगा। जब आप घर से निकलते हैं, आपको रास्ता नहीं भी पता होता, आप सोचते हैं कि कई जगह हमें सिग्नल मिलेंगे, तो हम या तो एक कारण है कि आप निकलें ही ना, और आप ये सोचें कि जब पूरे सिग्नल ग्रीन होंगे तभी हम घर से निकलेंगे। एक दूसरा उपाय है कि आप घर से निकलें और जैसे ही सिग्नल ग्रीन होता जाए आप आगे बढ़ते जाएं। तो हमें यही करना पड़ेगा। हमें नहीं पता पूरा रास्ता कब साफ़ होगा, हमें नहीं पता रास्ता है भी कि नहीं आगे, लेकिन हमें करके देखना होगा। तो जिस फील्ड में भी आप जाना चाहते हैं, प्रयास करें, कोशिश करें, आगे बढ़ने के लिए लगातार प्रेरित रहें। navodaya विद्यालय के navodaya के स्टूडेंट्स के सामने एक और सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि बाहर की दुनिया से बराबरी करना उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसका कारण यह है कि navodaya में जाने वाले अधिकतर बच्चे ग्रामीण क्षेत्र से होते हैं। navodaya में जाने वाले अधिकतर बच्चे ऐसे हैं जो फर्स्ट जनरेशन है अपने परिवार के, उनके परिवार में पहले कोई नहीं पढ़ा। मैं भी इसी स्थिति में था। तो जब आप ऐसे फील्ड में होते हैं तो आपको ज़्यादा एक्सपोजर नहीं होता, इस वजह से आपका दायरा सीमित हो जाता है। तो इस चीज़ के लिए ज़रूरी है कि आप आज की जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जो स्किल्स हैं, आज की जो टेक्नोलॉजी है, आप उससे जुड़ें। जब आप उससे जुड़ेंगे तो आप लोगों की बराबरी कर पाएंगे। आज की जो टेक्नोलॉजी है उसका भरपूर उपयोग करें और उससे पूरा जुड़ने का प्रयास करें। जैसे एक दौर होता है, आपने देखा पहले इंजीनियरिंग में भी हम देखें, एक दौर में सिविल इंजीनियरिंग का क्रेज़ हुआ करता था, उसके बाद टेक्नोलॉजी का क्रेज़ आया, कंप्यूटर, कोडिंग। आजकल नए नए फील्ड आ रहे हैं। हम कई बार देखते हैं जो बच्चे टेक्नोलॉजी में हैं, बड़ी बड़ी कंपनी, चाहे वो गूगल और फेसबुक जैसी कंपनी में उन्हें हायर किया जाता है। तो तब हम देखते हैं कि जो इस फील्ड में बच्चे जाते हैं वो क्या करते हैं, वो ऐसे क्यों होते हैं, उन्हें बचपन से ऐसा एक्सपोजर मिला होता है। navodaya विद्यालय समिति में भी इसके लिए सरकार ने अलग से सैमसंग और गूगल से टाई अप किया हुआ है। हमारे पास अपॉर्चुनिटी है, तो ज़रूरी है कि आप इससे भी जुड़ें और इसको भी सीखें।
कुल मिलाकर जो आज की टेक्नोलॉजी है, आप उससे दूर ना रहें, अपने आप को उससे जोड़ने के लिए प्रयास करते रहें। कई बार आपको लगता है कि कोई चीज़ आपको नहीं सिखाई जा रही है और आप देख रहे हो कि इसकी डिमांड है, ये आजकल है ट्रेंड में, तो आप उसके लिए मांग करें टीचर से, अपने सीनियर से बात करें, आपको कोई ना कोई रास्ता ज़रूर मिलेगा। साथ ही समस्याएं हर फील्ड में आती हैं, ऐसा कोई फील्ड नहीं है जिसमें समस्याएं ना हों। आप बिजनेस करना चाहें, आप जॉब करना चाहें, किसी भी फील्ड में आप चले जाएं, आपको समस्याएं मिलेंगी। मैं इसके लिए अक्सर एक वसीम बरेलवी जी साहब का एक शेर सुनाया करता हूँ। आते हैं तूफ़ान आने दो, आते हैं तूफ़ान आने दो, मेरा क्या ले जाएंगे, मैं तो तब डरता कि मेरा हौसला ले जाएंगे। आते हैं तूफ़ान आने दो, मेरा क्या ले जाएंगे, मैं तो तब डरता कि मेरा हौसला ले जाएंगे। और हम सब किरदार हैं, अपनी हदें पहचानिए, वरना एक दिन कहानी से निकाले जाएंगे। तो ये हमारी जो पूरी लाइफ है, कहीं ना कहीं अपने आप को पहचानने की भी है। हमारा क्या रोल है ये पहचानना भी ज़रूरी है। हम किस जगह बेहतर फिट हो पा रहे हैं, किस चीज़ के लिए हम बने हुए हैं, अपने आप की जो पहचानने की यात्रा है वह भी ज़रूरी है साथ साथ ज़्यादा बेहतर परिणाम लाने के लिए। जैसे हम देखते हैं कि आप यदि विपरीत किसी धारा के विपरीत चल रहे हैं तो आप दस घंटे में हो सकता है चार किलोमीटर चल पाएँ, वहीं आप धारा के साथ चल रहे हैं तो हो सकता है दस घंटे में आप पचास किलोमीटर भी चले जाएं। तो धारा के साथ और धारा के विपरीत चलने से मेरा तात्पर्य है अपनी हॉबी के साथ चलना और हॉबी के विरोध में चलना। हम किसी भी फील्ड में जाएं, हम जीवित तभी रह पाते हैं जब हम अपनी हॉबी के साथ जी रहे होते हैं। तो मैं हमेशा यही कहता हूँ कि आप अपनी हॉबी और अपने कैरियर से तालमेल बैठाएं, अपने आप को पहचानें, ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे। कई बार हम देखते हैं हम लाइफ में रिजल्ट को बेस मान लेते हैं, हम परिणाम आधारित अपनी ज़िंदगी के निर्णय लेने लगते हैं। जैसे एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, कई बच्चों को लगता है कि ट्वेल्थ के बाद डिग्री करने में वो अपना समय क्यों बेकार करें, सीधी तैयारी शुरू कर देते हैं। पीएससी, आईएएस, एसएससी जो भी वो करना चाहें उसकी तैयारी करने लगते हैं और प्राइवेट डिस्टेंस से किसी यूनिवर्सिटी से अपना अप्लाई कर देते हैं और डिग्री साथ साथ तैयारी करने लगते हैं। मैं अक्सर देखता हूँ कि वो बच्चे हैं जो दोनों ही चीज़ों में तालमेल नहीं बिठा पाते। जब आप किसी एक रेगुलर यूनिवर्सिटी से पढ़ते हैं, रेगुलर कोर्स करते हैं, तो आप एक पूरी प्रोसेस से गुजर रहे होते हैं, एक पूरी जर्नी है जो आप सीख रहे होते हैं। जिस प्रकार आप school की जर्नी है आपकी, यदि आप school में नहीं जाते तो आप बहुत कुछ नहीं सीख पाते, उसी प्रकार से कॉलेज की जर्नी है।
आप यदि उस प्रोसेस को पूरा नहीं करेंगे और आप चाहें कि आपको बेहतर परिणाम मिल जाए, बेहतर रिजल्ट मिल जाए, तो ऐसा संभव नहीं है। बेहतर होगा कि आप उस प्रोसेस को भी इंजॉय करें, उस जर्नी को भी इंजॉय करें और उसके बाद उस रिजल्ट पर पहुंचें जहां आप चाहते हैं। इस प्रकार के कोर्स उनके लिए ठीक हैं जो समय नहीं दे पा रहे हैं, जो मजबूरी है, जॉब लग गई है और फिर भी आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके लिए बेहतर विकल्प है। लेकिन ट्वेल्थ के जस्ट बाद आप ऐसा ना करें। मैं यही सलाह दूंगा, आप रेगुलर डिग्री करें, कोई भी डिग्री करें, आप रेगुलर ही करें। ट्वेल्थ के बाद उस पूरे प्रोसेस को जिएं, क्योंकि वो आपको बहुत कुछ सिखाती है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है उस प्रोसेस से। और इसका पता आपको तभी चलेगा जब आप उसमें जाएंगे। बिल्कुल वैसे ही जैसे यदि आप navodaya विद्यालय में ना आते और आप कहीं और से ओपन से टेंथ ट्वेल्थ करते तो आपके बीच कितना अंतर होता। बिल्कुल ऐसे ही कॉलेज लाइफ का है। कुल मिलाकर मैं यही कहूँगा कि आप रिजल्ट के बारे में ना सोचें, आप उसके लायक अपने को बनाने के बारे में सोचें। आप यदि मान लीजिए बैंक में जाना चाहते हैं, आईएएस में जाना चाहते हैं, तो आप उनके अंदर जो क्वालिटी होती है वो अपने अंदर लाने का प्रयास करें, आप अपने आप उस फील्ड में पहुंच जाएंगे, बजाय एग्जाम क्वालिफाई कर सिलेक्शन लेने के। तो ये पूरी लाइफ में ये आदत होनी चाहिए। आप जिस भी फील्ड में जाना चाह रहे हैं, ज़रूरी है आप अपने अंदर उसके लायक गुण लेकर आएँ, अपने आप को उसके लायक तैयार करें, उसके जैसी स्किल्स अपने अंदर डेवलप करें। एक चीज़ और navodaya विद्यालय में आजकल जो मुझे दिखाई देती है, खास करके टेंथ एलेवेंथ के बच्चों में अक्सर दिखाई देती है, एक सर्कल ऐसा होता है, कंफर्ट जोन है जिससे वो बाहर नहीं निकल पाते। मान लीजिए आप सात लोगों का ग्रुप है और आपको लगता है कि हम सब एक साथ ही रहेंगे, हम एक ही सब्जेक्ट में आएंगे, तो वह हमेशा दिक्कत देती है कुछ लोगों को। कुछ लोगों के लिए तो वह जर्नी है उनकी, वह उसी फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके लिए ठीक है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो ज़बरदस्ती अपने दोस्तों के साथ आ जाते हैं, वह नहीं समझ पाते कि हम अभी ये क्यों कर रहे हैं। दूसरा, सब्जेक्ट डिसाइड करते समय आज भी साइंस और मैथ को ये माना जाता है कि यही सब कुछ है और अधिकतर बच्चे इनकी तरफ जाना चाहते हैं। इस कारण भी कई लोग गलत डिसीजन ले लेते हैं। मैं अक्सर कहता हूँ आप अपनी हॉबी को अपनी कैरियर से जोड़ें। हॉबी का मतलब ऐसा फील्ड चुनें जिसे करने में मज़ा आए, जो आप बिना पैसे के भी कर सकें। आपके अंदर की जो इच्छा है उसे आप ढूंढें, उस पर काम करें। ऐसा नहीं है कि आप एकदम समझ पाएंगे, लेकिन आप इसके लिए अपने शिक्षक की मदद ले सकते हैं, अपने परिवार वालों की मदद ले सकते हैं। आप उनसे कहें कि उनसे जानने का प्रयास करें कि ऐसा क्या है जो मुझे अच्छा लगता है। कई बार हमारे बारे में हमसे ज़्यादा हमारे आसपास के लोगों को पता होता है। तो अपनी हॉबी को अपने कैरियर से जोड़ें और किसी के साथ रहने के चक्कर में, किसी जगह में कंफर्ट जोन के चक्कर में आप अपने ऐसे डिसीजन ना लें। जैसे कई बच्चे साइंस इसलिए ले लेते हैं कि उन्हें दूसरे navodaya में जाना पड़ रहा है कॉमर्स लेकर, वोकेशनल जैसे सब्जेक्ट लेकर, तो वो नहीं जाना चाहते। सिर्फ क्या, क्योंकि यहाँ पर सब कुछ ठीक है, हम कंफर्ट जोन में हैं। तो इस कंफर्ट जोन से बाहर निकलने का प्रयास करें। अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए कंफर्ट जोन से बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आप अपनी हॉबी का फील्ड भी चुन सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप जॉब में ही जाएं। कई ऐसे फील्ड हैं जो आपकी हॉबी के फील्ड होते हैं और आप उन्हें चुन सकते हैं आसानी से। जैसे मैं अपना एक उदाहरण देता हूँ, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं लेखन में भी अपना कैरियर बना सकता हूँ या इस फील्ड में आ सकता हूँ, क्योंकि पहले मुझे पता नहीं था कि ये भी एक फील्ड हो सकता है, यह भी एक कैरियर है, यह भी एक ऑप्शन है। लेकिन अब जब पता चला, जब इस फील्ड में आए कि यह भी एक बेहतर विकल्प है। आपकी हॉबी को अपने कैरियर से जोड़ने के लिए आप ऐसे ऑप्शन चुन सकते हैं। जैसे यदि आप मान लीजिए लेखन फील्ड में आना चाहें, आप अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहें, लेखन से सीधा सीधा मतलब है अपने आप को एक्सप्रेस करना, किसी भी स्वरूप में अपनी अभिव्यक्ति करना, वो चाहे शायरी हो, गज़ल हो, कविता हो, उपन्यास हो, कहानी हो, किसी भी फील्ड में। तो आप इस तरीके से भी अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। उसके लिए आपके पास कई रास्ते होते हैं। जैसे लेखन फील्ड में यदि मैं बताना चाहूँ तो सीधा सीधा आप जो भी लिख रहे हैं उसे पब्लिश कराना पड़ता है। आप ऑनलाइन ई बुक के ज़रिए पब्लिश करा सकते हैं, आजकल बड़ा आसान है ये। आप अपनी कविता या कहानी न्यूज़पेपर्स में भेज सकते हैं, वहाँ आप पब्लिश करा सकते हैं, जिस प्रकार हम school की मैगजीन के लिए भेजते हैं बिल्कुल वैसे ही। इसके अलावा यदि आपको लगता है कि हम बुक पब्लिश कराना चाहते हैं तो यह भी आप किसी पब्लिशर से मिलकर बुक पब्लिश करा सकते हैं, आप ऑनलाइन बुक पब्लिश करा सकते हैं। आप जिस फील्ड में भी लिख रहे हैं, आप कविता लिखते हैं तो भी करा सकते हैं, आप गज़ल लिखते हैं तो भी करा सकते हैं, आप कहानी लिखते हैं तो भी करा सकते हैं, उपन्यास लिखते हैं तो भी, जो भी आप लिखना चाहें आप उस चीज़ को एक किताब के रूप में ला सकते हैं और इस फील्ड में भी आप अपना करियर बना सकते हैं। हालांकि ये ऐसे फील्ड हैं जिन्हें समाज अभी भी आसानी से स्वीकार नहीं कर पाता, क्योंकि समाज की नज़र में सभी फील्ड कहीं ना कहीं अर्निंग या पैसे से ही जुड़े हुए हैं। जिस फील्ड में उन्हें लगता है कि खर्चा नहीं चला सकते तो उस फील्ड में जाकर करेंगे क्या। तो ये सच है, ऐसे फील्ड में शुरुआत में इतना आसान नहीं होता जमना, लेकिन ये हमारी हॉबी का फील्ड है तो मुझे लग रहा है ज़रूर करना चाहिए और प्रयास करते रहें। सफलता किसी भी फील्ड में आसानी से नहीं मिलती। आप यदि गवर्नमेंट जॉब के लिए भी तैयारी करते हैं तो आपको कई वर्ष पढ़ना पड़ता है, ट्वेल्थ करते हैं, ग्रेजुएशन करते हैं, तैयारी करते हैं, बीस बाईस साल में जाकर आप एक जॉब ले पाते हैं छोटी सी। तो जब आप ऐसे ही दूसरे फील्ड में जाएंगे तो उसमें भी समय तो लगेगा, हो सकता है चार महीने, छः महीने, दस महीने, एक साल, चार साल, पाँच साल, कितना भी समय हो सकता है। साथ ही मैं हमेशा लोगों से शेयर किया करता हूँ कि ज़रूरी है कि आप स्ट्रगल के बाद सफल हुए लोगों को पढ़ें। मैं अक्सर लोगों से ये कहा करता हूँ कि आप ऐसे लोगों को ज़्यादा पढ़ें या सुनें जो लंबे स्ट्रगल के बाद सफल हुए हैं। जो डायरेक्ट व्यक्ति सफल हुआ व्यक्ति है वो आपको इतना नहीं सिखा सकता जितना स्ट्रगल के बाद सफल हुआ व्यक्ति सिखा सकता है। तो हमेशा ऐसे लोगों को पढ़ें, ऐसे लोगों को सुनें जिन्होंने एक लंबा स्ट्रगल किया और उसके बाद सफल हुए। इनका जीवन हमेशा बहुत कुछ सिखाने वाला होता है।
चाहे वो किसी भी फील्ड में हो। इसलिए हमेशा ऑटोबायोग्राफी पढ़ें। जितना आप पढ़ेंगे उतना आप बेहतर सीख पाएंगे। पढ़ने की एक ऐसी आदत है जो आपके अंदर होनी ही चाहिए। पढ़ाई सिर्फ सिलेबस ही नहीं होता, और भी बहुत कुछ होता है। पढ़ाई आपको बहुत कुछ सिखाती है। जब आप पढ़ने की आदत डाल लेते हैं तो आपकी लाइफ अपने आप बदलने लगती है। पढ़ना लाइफ में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। यदि इसे आप एक हॉबी के रूप में डेवलप कर लेंगे तो आपकी लाइफ अपने आप चेंज होने लगेगी। और मैं हमेशा कहता हूँ कि उन लोगों को ज़्यादा पढ़ें जिन्होंने लंबा स्ट्रगल किया है, जो देर से सफल हुए हैं। ऐसे लोगों के पास सिखाने के लिए बहुत कुछ होता है। जो व्यक्ति अचानक सफल हो जाता है पहली बार में ही, उसके पास ज़्यादा कुछ नहीं होता सिखाने के लिए। सिखाने के लिए उन्हीं के पास ज़्यादा कुछ होता है जो लंबे स्ट्रगल के बाद सफल होते हैं। तो हमेशा ऐसे लोगों को पढ़ें, ऐसे लोगों को सुनें और अपने आप को आगे बढ़ाएं। अपने आप पर लगातार काम करते रहें। जितना ज़्यादा आप अपने आप पर काम करेंगे उतना बेहतर आप बढ़ पाएंगे और सीख पाएंगे। कभी भी परफेक्शन के चक्कर में ना पड़ें। परफेक्शन कुछ नहीं होता लाइफ में। यदि कुछ होता भी होगा, कोई परफेक्ट कोई चीज़ होती होगी, तो ये मान लीजिए कि हम उस परफेक्ट चीज़ के एक इम्परफेक्ट व्यक्ति हैं। किसी परफेक्शन के हम एक इम्परफेक्ट पर्सन हैं। हम बस अपने आप में सुधार करते जा रहे हैं। परफेक्शन किसी भी फील्ड में कुछ नहीं होता। परफेक्शन के चक्कर में हम कुछ कर भी नहीं पाते। यदि कोई लेखक भी ये चाहे कि मैं ऐसी किताब लिखूंगा जो परफेक्ट हो, जिसमें कोई गलती ना हो, तो कभी लिख ही नहीं पाएगा। बस करना शुरू कर देना है और आगे बढ़ते रहना है, अपने आप में सुधार करते रहना है। सुधार की गुंजाइश हमेशा होती है, सीखने की गुंजाइश हमेशा होती है। सीखते रहें, आगे बढ़ते रहें और नाम रोशन करें अपना भी, देश का भी। navodaya में एक चीज़ अक्सर और मैं देखता हूँ, हर जगह दिखाई देती है। जैसे जब बोर्ड का क्लास होती है तो उस साल के लिए बच्चे सीरियस हो जाते हैं। जब बोर्ड नहीं होता तो बिल्कुल स्लो मोशन में लगता है सब कुछ अपने आप हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होती। कुल मिलाकर वही कि आप उस प्रोसेस को स्किप कर रहे हैं, आप फिर से रिजल्ट ओरिएंटेड होते जा रहे हैं। आप यदि सिर्फ रिजल्ट पर ध्यान देंगे, प्रोसेस पर ध्यान नहीं देंगे, तो आप बहुत बड़ी गलती करेंगे। आप लाइफ का एक बहुत बड़ा पार्ट सीखने से रह जाएंगे। यदि हम इलेवन ट्वेल्थ की बात करें तो ट्वेल्थ में बच्चे अक्सर सिंसियर होते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन इलेवेंथ में ध्यान नहीं देते। जबकि आपको आश्चर्य होगा, इलेवेंथ क्लास का ही सिलेबस सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में होता है।
तो हमें विशेष मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोनों जगह, बस आप एक एवरेज मेहनत करते रहें। हमें विशेष प्रयास करने की ज़रूरत नहीं है यदि आप लगातार छोटे छोटे प्रयास करते रहें। आपको कहीं यदि जगह, किसी जगह पहुंचना है तो मैं छोटा सा उदाहरण देता हूं कि यदि आप मान लीजिए आप इस उम्मीद में हैं कि हम किसी दिन हमें राजधानी ट्रेन मिलेगी और हम उसमें बैठकर पहुंच जाएंगे, बजाय इसके आप पैदल चलना भी शुरू कर देंगे तो आप अपने लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे सही समय पर। बस ज़रूरी है प्रयास करते रहें, छोटे छोटे प्रयास करते रहें और लगातार प्रयास करते रहें। ऐसे व्यक्तियों का हारना बहुत मुश्किल होता है जो लगातार प्रयास करते हैं। उनके अंदर यदि कोई कमी भी होती है तो वो भी पीछे रह जाती है यदि वो लगातार प्रयास करते रहते हैं। तो लगातार प्रयास का मतलब है प्रोसेस, उस प्रोसेस से गुजरना। नाइन्थ हो या इलेवेंथ हो, इसे भी उसी तरीके से लें जिस तरीके से आप टेंथ ट्वेल्थ को लेते हैं। मैं तो ये कहूँगा कि आप यदि एवरेज तरीके से दोनों क्लास लेंगे तो आपको ना ही ट्वेल्थ में विशेष मेहनत करनी पड़ेगी, ना ही टेंथ में। आप इंजॉय करेंगे अपनी दोनों सभी क्लास को। तो आप प्रोसेस के साथ चलें, प्रोसेस को एंजॉय करें, सीखते रहें, आगे बढ़ते रहें, बजाय यह करने के कि किसी दिन हमारे पास बहुत कुछ होगा उस दिन हम सब कुछ कर लेंगे और किसी दिन हमें कुछ नहीं करना। यह आदत अपने अंदर ना लाएं, लगातार करते रहें कुछ ना कुछ, लगातार प्रयास करते रहें। सफल होने के लिए लगातार होना ज़्यादा ज़रूरी है। कोई व्यक्ति दो महीने आठ घंटे पढ़ता है, बजाय इसके वो व्यक्ति ज़्यादा सफल होता है जो साल भर एक एक घंटे रोज़ पढ़ता है। तो लगातार प्रयास करना लाइफ में बहुत ज़रूरी है, किसी भी फील्ड में हो चाहे वो। जिस प्रकार संगीत में रियाज किया जाता है, एक संगीतकार हर रोज़ प्रैक्टिस करता है और जब हम उसका गाना सुनते हैं तो हमें बस उसका गाना दिखाई देता है, हमें ये पता नहीं चलता कि इसने कितनी प्रैक्टिस की है। ऐसे ही हमारी लाइफ है, हमें रोज़ प्रैक्टिस करते रहना है, हमें रोज़ अपने आप पर काम करते रहना है। छोटा सा प्रयास हो भले ही, लेकिन लगातार करते रहें। यह जो लगातार करने वाली बात है, यह ज़्यादा महत्वपूर्ण है बजाय प्रयास करने के। धन्यवाद।